आज हम बात करेंगे vechain के बारे में। vechain cryptocurrency का फ्यूचर कैसा रह सकता है, vechain vechain future में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं vechain के साथ। अभी प्राइस जो है नौ दस रुपये पे स्टेबल है और vechain मुझे लगता है इन फ्यूचर एक अच्छा रिजल्ट आपको अच्छी ग्रोथ vechain में देखने को मिल सकती है। तो प्राइस अभी नौ दस पे ट्रेड कर रहा है vechain, और vechain एक आप होल्ड करके रख सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। सबसे पहले हम चीज़ें जानेंगे क्या कुछ फ्यूचर में हो सकता है vechain के vechain के और vechain का क्या कुछ चीज़ें निकल के आ रही हैं, क्या कुछ अपडेट्स हैं, सब चीज़ें आज बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ vechain के बारे में। फ़ोन की स्क्रीन पे चलते हैं और एक एक चीज़ को समझते हैं कि vechain कैसा रहने वाला है, क्या है, कैसा फ्यूचर रहेगा, सब चीज़।
cryptocurrency मार्केट अभी आपको थोड़ा सा यहाँ पे डाउन देखने को मिलेगा, हल्की सी डाउनफॉल आई है और यहाँ पे बिटकॉइन हल्का सा डाउन हुआ है, लेकिन फिफ्टी थाउजेंड डॉलर का जो लेवल है बिटकॉइन का वो बरकरार है अभी तक, ठीक है। तो ये मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी रिकवर हो जाएगा। फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर अब बिटकॉइन यहाँ से जाना स्टार्ट कर सकता है, ठीक है। जो रैली चल रही है, एक्सपेक्ट करते हैं कि बिटकॉइन एक अच्छे लेवल तक अब और रीच करेगा। और यहाँ इथीरियम का भी फोर थाउजेंड लेवल को डॉलर को रीच करने का टारगेट, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे डाउन है, लेकिन आज हम जिस कॉइन के बारे में बात करने वाले हैं वो vechain coin है और उसकी रैंक है ट्वेंटी टू। तो vechain के बारे में आज हम सब कुछ जानेंगे, vechain का फ्यूचर कैसे रह सकता है, कैसा कॉइन है, क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पे दस रुपये पे ये ट्रेड कर रहा है vechain और पिछले दो तीन दिन में दस से बारह परसेंट ऊपर भी गया है, ठीक है। अभी फ़िलहाल तीन परसेंट का आपको यहाँ डाउन देखने को मिल रहा है। छः लाख अस्सी हज़ार लोगों ने ऐड किया हुआ है इसको और बाईस नंबर पे टॉप ट्वेंटी टू में आता है ये, ठीक है। और यहाँ पे जो प्राइस है zero point one four six five, तो दस रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। कैसा फ्यूचर रहेगा, क्या कुछ है we vechain, और यहाँ पे आपको सब चीज़ें मैंने अभी करंट दिखा दी हैं, जो सिचुएशन चल रही है। थोड़ा ट्रेडिंग वॉल्यूम पे भी हम नज़र मार लेते हैं vechain की और देख लेते हैं कितनी ट्रेडिंग इस टाइम पे vechain के अंदर हो रही है, ठीक है। तो ये कुछ ग्राफ है इसका पिछले कुछ टाइम का, आप देख सकते हैं यहाँ ग्राफ भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन हम लॉन्ग टर्म में बात करेंगे vechain का कैसा फ्यूचर रहने वाला है। ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पे कुछ खास नहीं हो रही अभी फ़िलहाल, पच्चीस परसेंट की डाउन है, लेकिन ट्वेंटी टू पे ये कॉइन आता है और क्या रहने वाला है इसका फ्यूचर। तो अभी हम vechain की वेबसाइट के ऊपर हैं और यहाँ पे बहुत कुछ है vechain को लेके। एक तरह से आप कह सकते हो कि रोड मैप में भी बहुत कुछ है, विज़न भी विज़न में भी बहुत कुछ है, ठीक है। तो यहाँ पे vechain को लेके आप यहाँ पे वेबसाइट पे बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। और लेकिन हम बात करने वाले हैं vechain का फ्यूचर कैसा रहेगा। देखो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं आपको इन शॉर्ट में बता रहा हूँ। और यहाँ पे कुछ जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं मैं उन्हीं पे आपकी एक नज़र डाल रहा हूँ। बाकी कॉइन मुझे ऐसा लगता है कि इन फ्यूचर कमाल कर सकता है। रैंक 22 है, ठीक है, और काफ़ी पॉपुलर vechain है। vechain का नाम काफ़ी पॉपुलर है, आपको पता होगा। यहाँ पे vechain के जो आप देख सकते हो कि vechain फाउंडेशन जो है, जो इकोसिस्टम है vechain का, तो इकोसिस्टम के अंदर VeChain foundation, enterprise users and partners, तो vechain फाउंडेशन की तरफ से भी काफ़ी काम इकोसिस्टम को लेके होता रहता है और vechain को भी लेके होता रहता है, ठीक है। तो इकोसिस्टम काफ़ी ज़रूरी है vechain का, और vechain का ecosystem focusing on building the underlying technology, infrastructure, utilities and services, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और यहाँ पे काफ़ी काम vechain फाउंडेशन की तरफ से vechain के इकोसिस्टम की ग्रोथ के लिए होता रहता है और इकोसिस्टम काफ़ी ज़रूरी है vechain का। तो ये सब चीज़ें हैं, कम्युनिटी इन्वेस्टर हैं, डेवलपर, सब चीज़ें यहाँ पे vechain के बारे में आपको बताई गई हैं, ठीक है। चीज़ें तो बहुत सारी हैं वेबसाइट पे। और तो रिसेंटली vechain की फाउंडेशन की तरफ से एक अपडेट ये है कि vechain सीनियर रिसर्चर जो हैं यहाँ पे स्पोक एट, जैसे कि आप देख सकते हो 2021 ग्लोबल डेवलपर कॉन्फ्रेंस में शोकेस किया है P A P O A two point zero technology. तो कहीं ना कहीं vechain को लेके नई टेक्नोलॉजी या नई चीज़ आप कह सकते हो, ठीक है। और for all blockchain N F T decentralised finance, ठीक है, एक्सचेंज, और यहाँ पे project and developers, remember to join us and apply for the one million dollar, ठीक है, one million US dollar grant program. तो ये एक नई चीज़ vechain फाउंडेशन की तरफ से अनाउंस की गई है, ठीक है, और इसका असर भी कहीं ना कहीं vechain के ऊपर पड़ेगा, ठीक है। जो भी चीज़ vechain को लेके होगी डेफिनेटली उसका असर पड़ेगा, भले बाद में पड़े या उसी टाइम पड़े, पड़ेगा तो ज़रूर। और जितने भी इवेंट्स होते हैं, चाहे वो कोई भी कॉइन हो, वो सब कॉइन्स की ग्रोथ कॉइन्स के लिए ही होते हैं। तो vechain की vechain में इस ये जो अनाउंसमेंट हुई है, इसके बाद मेरे को लगता है 10 से 12% आपने प्राइस देखे होंगे दो दिन पहले। अभी थोड़ा सा डाउन है, लेकिन मुझे vechain का आप अगर उसको आप होल्ड करके रखते हो तो आपको अगले साल तक vechain में अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है।
तो ये भी एक चीज़ है, वीक वन हैज़ स्टार्टेड और ये है launch event week one. Price है यहाँ पे वन वन लाख vechain का, ठीक है, और sponsored by vechain foundation की तरफ से। तो मतलब vechain को लेके काफ़ी काम हो रहा है, ठीक है, जितने भी इवेंट्स हो रहे हैं यहाँ पे, इसमें भी कुछ डिटेल्स हैं। यहाँ पे the VeChain community Discord server is live. तो Discord server tons of events are scheduled with over twenty thousand dollar in prizes to be won, ठीक है। तो काफ़ी इवेंट्स जो हैं vechain को लेके अब चलाए जा रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो, और इनके लिए प्राइजेस भी रखे गए हैं बीस हज़ार डॉलर के, ठीक है। वीक वन में आप eighty five thousand V T four top thirty rankers in the leader board, ठीक है, टॉप थर्टी रैंकर्स को A M A questions collection, ये सब चीज़ें जितनी भी हो रही हैं इसका फ़ायदा vechain को डेफिनेटली मिलने वाला है। तो डिस्कॉर्ड डिस्कॉर्ड पे जो इनका सर्वर है वो लाइव हो चुका है, वहाँ पे भी आपको vechain के बारे में पता चलता रहेगा। और डिस्कॉर्ड के बारे में आपको नहीं पता तो वॉइस चैट ये सब चीज़ें आप डिस्कॉर्ड के ऊपर कर सकते हो। तो vechain का जो सर्वर है vechain अब अवेलेबल है डिस्कॉर्ड के ऊपर भी। तो ये है we are excited to announce the next future of things episode features, ठीक है। तो कहीं ना कहीं फ्यूचर थिंग्स इसको नाम दिया गया है और मेरे को लगता है कि इन फ्यूचर vechain को लेके काफ़ी काम अभी भी हो रहा है और इन फ्यूचर भी होने वाला है, ठीक है। Future of black blockchain for business, तो काफ़ी इवेंट्स जो हैं vechain को लेके चल रहे हैं और अभी जो vechain का प्राइस है वो बेहद कम है, टेन रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो मैं आपको यही रेकमेंड करूँगा, आप ज़्यादा कॉइन्स भी मत लो, लेकिन ये कॉइन लॉन्ग टर्म के लिए आप रख सकते हो। इन फ्यूचर vechain अच्छे कमाल दिखाएगा। अभी सिर्फ दस रुपये का है और इन फ्यूचर डेफिनेटली हम ग्रोथ देख सकते हैं vechain के अंदर। और ये है vechain यूज़र्स के लिए एक अपडेट, जो vechain लवर्स हैं उनके लिए एक छोटी सी अपडेट है गार्डा की तरफ से। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि now you can easily buy VeChain. VeChain को आप इजीली बाय कर सकते हो with a bank card, bank card right in your Guarda web and desktop app. तो ये गार्डा की जो ऐप है और वेब है, वेबसाइट, और वहाँ पे डेस्कटॉप ऐप है जो वहाँ से आप इजीली vechain को परचेज कर सकते हो, वो भी अपने बैंक कार्ड के ज़रिए। और इनके वाइट पेपर में ही बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी हम vechain के वाइट पेपर के ऊपर हैं, वेबसाइट के ऊपर। vechain वाइट पेपर 2.0 यहाँ पे है और vechain का विज़न आप देख सकते हो, बेहद सारी चीज़ें हैं। फ्यूचर में काफ़ी काम होने वाला है vechain को लेके, इसीलिए कह रहा हूँ कि अभी प्राइस काफ़ी कम है, दस रुपये का ये कॉइन है, टेन रुपीज़ का, ठीक है। और फ्यूचर का अगर हम सोचें तो vechain एक अच्छा कॉइन बन सकता है फ्यूचर में और एक लॉन्ग टर्म का कॉइन है, जैसे कि आप देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें हैं।
ठीक है। और बहुत सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज हो रहे हैं स्पेशली vechain को लेके, तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें फ्यूचर में एक अच्छा रोड मैप, एक अच्छा रोड मैप तो है ही vechain का, लेकिन एक अच्छा फ्यूचर भी vechain का बनता हुआ यहाँ दिख रहा है इन सब चीज़ों से। तो ये सब चीज़ें थी vechain को लेके। आई होप इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। आप अगर इन सब चीज़ों के बारे में तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, ठीक है। तो मैं आपको इसलिए थोड़ा कम में बता रहा हूँ कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो ओवरऑल बात ये है कि vechain एक अच्छा कॉइन बन सकता है, आप इसको होल्ड करके लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो, ठीक है। एक साल के लिए, दो साल के लिए, या उससे भी ज़्यादा रखना तो उससे ज़्यादा, जितना लंबा रखोगे आप उतना मतलब प्रॉफिट होगा आपको ज़्यादा। तो और जो जो अपडेट होंगी vechain को लेके हम आपको ज़रूर बताते रहेंगे, ठीक है। तो अभी जो करंट सिचुएशन थी और जो चीज़ें थी vechain को लेके वो सब आपके सामने हैं। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। तो इस वीडियो में हमने बात की vechain के बारे में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक शेयर ज़रूर कर देना और साथ में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।